स्वागत करता हूं और सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाओ यार, है ना, टाइम मत लगाओ बिल्कुल भी, क्योंकि भाई साहब बहुत मजेदार सेशन होने वाला है। और Height and Distance ऐसा चैप्टर है कि पेपर में ऐसे आता है भर भर के। अब आदमी करे क्या, आता है तो आता है और उसको पढ़ना भी पड़ेगा भाई। और जल्दी से वीडियो को शेयर करो जिससे कि सभी स्टूडेंट फटाफट से जुड़े और 10 मिनट में पूरा बेसिक हम कवर करने वाले हैं बिना किसी देरी के। Unacademy पर मेरे साथ अगर नहीं जुड़े हो तो Unacademy प्लस पर मेरे साथ आज ही जुड़िए। Sahil ten as a code लगाकर मेरा नया बैच अभी चल रहा है और Sahil ten as a code लगाकर आपको सभी सब्जेक्ट मिलेंगी, डिस्काउंट भी मिलेगा। ये रेफरल कोड है जिसे आप यूज कर सकते हैं Unacademy पर। मेरा फाउंडेशन बैच आपको ज्वाइन करने का मौका मिलेगा और मेरी Unacademy पर फ्री क्लासेस होती हैं, टॉपिक वाइज टेस्ट होता है, सुबह नौ बजे होता है, टाइम एंड वर्क उसमें चल रहा है, तो रेगुलर बने रहो। नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगी, एनरोल कर लेना। मेरा Telegram math by Sahil sir पर भी ये सारी चीजें मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं। तो वीडियो को आप खटाखट से शेयर कर दें जिससे कि सभी विद्यार्थी हमारे साथ एक प्रॉपर तरीके से जुड़ पाएं। थ्री पी एम डेली आप लोगों के लिए क्या होता है, कैच the math होता है, इसे भी आप रेगुलर लें जिससे कि आपको इंप्रूवमेंट नजर आए आपकी प्रैक्टिस में। नौ बजे, ग्यारह बजे, साढ़े बारह, दो बजे, तीन बजे, ये रेगुलर टाइम टेबल के साथ हमारी क्लासेस चलती रहेंगी, चलती हैं और चलती रहेंगी। अभी जो अगले सेशन होगा छह बजे, वो होगा पार्टनरशिप। पार्टनरशिप फोड़ देना है, बहुत मजेदार चीजें सिखाऊंगा, एक फॉर्मूला काम खत्म, एक्टिव पार्टनर, पैसिव पार्टनर सब होगा इसमें। तो वो छह बजे है, अभी तो साढ़े पांच बजे वाले का नजारा लीजिए। और वेन डायग्राम, वेन डायग्राम में क्या होता है, वेन डायग्राम साढ़े छह बजे होने वाला है, बहुत ही मजेदार। और दोस्तों आप लोगों को मैं बता दूं घर की बात, कल सुबह ग्यारह बजे स्टैटिस्टिक्स के टॉप तीस क्वेश्चन करना, कराने वाला हूं नए पैटर्न पर आधारित। तो कल सुबह ग्यारह बजे भी जुड़ना ना भूलें, इलेवन ए एम सभी विद्यार्थी इलेवन ए एम जुड़ना ना भूलें। कल सुबह ग्यारह बजे टॉप तीस क्वेश्चन होंगे, टॉप तीस क्वेश्चन जो कि मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा स्टैटिस्टिक्स के लेटेस्ट पैटर्न पर, सांख्यिकी वाले, मीन मॉड मीडियन वाले। तो कल सुबह ग्यारह बजे आप जरूर जुड़ेंगे। और मैं स्टार्ट करता हूं पिक्चर, आइए आ जाइए भैया। देखिए height and distance right angle triangle से ही मिलकर बना हुआ है, तो राइट एंगल ट्राइंगल बना दो भैया पहले तो सब लोग। चलिए, तो ये हमने क्या किया, Height and Distance के लिए बना दिया। तो पहला जो बेसिक कहता है, प्लीज सब लोग सामने देखिए और आराम से देखिए कि Height and Distance कहता है कि अगर कोई मान लो पोल खड़ा हुआ है या कोई खंबा खड़ा हुआ है, इस तरह से खड़ा हुआ है, नब्बे डिग्री पर होता है वो, है ना, हमेशा नब्बे डिग्री पर होगा। तो मान लीजिए कि ये पेड़ है, ये कुछ भी हो सकता है, तो ये हमेशा एक उन्नयन कोण बनाता है, जो कि जैसे कि मान लो जैसे मैं यहाँ खड़ा हुआ हूँ इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर मैं खड़ा हुआ हूँ और इस पेड़ की चोटी पर जलने वाली लाइट को मैं देख रहा हूँ मान लो, तो मैं ऐसे देखूंगा, तो ये एंगल मेरा क्या हो गया, 30 डिग्री हो गया, ठीक है, क्लियर है। चलिए ये 30 डिग्री हो गया, ये 90 डिग्री हो गया, तो ये क्या हो जाएगा। अब इसके लिए कोई अलग गणित की जरूरत नहीं है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है। तो यार यहां कोई और बताने नहीं आएगा आपसे कि भाई मैं ये कहता हूं कि ये 30 है तो ये 60 डिग्री है, इसमें कोई दिक्कत भाई साहब, किसी को कोई परेशानी है क्या? नहीं है। अभी बस यहां रहते हैं अपन, आगे चलेंगे फिर। चलिए फिर से वही वाली कंडीशन है, हो सकता है जरूरी थोड़ी 30 डिग्री एंगल हो, हो सकता है 45 डिग्री हो, बिल्कुल हो सकता है भाई साहब, क्यों नहीं हो सकता। तो अगर ये 45 है तो ये वाला क्या होगा, तो वो भी 45 ही होगा, उसमें क्या दिक्कत है, बहुत अच्छी बात है। अब हो सकता है कि 45 की जगह 60 हो, बिल्कुल हो सकता है, क्यों क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि उन्नयन कोण तो वही होंगे जो हमें पता है। आप ये मत सोचिए कि साढ़े बाईस आ जाएगा, आ सकता है वैसे, लेकिन नहीं पता है तो नहीं आएगा। Height and distance में इतना टिपिकल नहीं बनाएगा कि वो साढ़े बाईस पूछ ले फिर वो ट्रिग्नोमेट्री में चला गया, तो वो आराम से 30 60 आपको देगा, 30 60 45 बस। तो ये आपके सामने 60 डिग्री है, तो ये कितना हो जाएगा भाई, 30 डिग्री अपने आप हो जाएगा। ये बात आपको क्लियर हो गई क्या, ये बताओ पहले। क्या आप एंगल तो अपने आप बना सकते हो? बोले ठीक है सर बना लूंगा, अब क्या करना है आगे बताओ आप। तो मैंने कहा बस यही अनुपात आपको पता होना है कि 30 डिग्री के सामने अगर कोई भुजा ए है तो 60 डिग्री के सामने बड़ी होगी भुजा, और बड़ी होगी तो ए का रूट तीन गुना, और 90 डिग्री के सामने टू ए होगी। तो आपने तीनों भुजाओं का अनुपात लिख दिया कि अगर 30 डिग्री के सामने ए है तो 60 डिग्री के सामने ए रूट तीन होगी, 90 डिग्री के सामने टू ए होगी। अंडरस्टैंड मेरे प्यारे विद्यार्थी, अंडरस्टैंड? बोले गुरुजी डेफिनेटली अंडरस्टैंड। मैंने कहा वेरी गुड। तो अगर इस 45 डिग्री के सामने अगर ए है तो भाई ये भी तो 45 के सामने है, ये भी तो 45 के सामने है, तो ये ए है, ये ए है, तो 90 डिग्री के सामने क्या होगा, root two A. Understand? Definitely. चलिए तो यहां पर वही केस है, 30 डिग्री के सामने ए लिखो, हमेशा 30 डिग्री के सामने ए, 60 डिग्री के सामने ए रूट तीन और 90 डिग्री के सामने टू ए। किसी को कोई प्रॉब्लम है, किसी को कोई समस्या है? बोलो भाई, किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी समस्या हो, जल्दी से बता दो, हाँ मैसेज कर दो फटाफट से। चलिए ओके। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि अगर मान लीजिए सर ये 90 डिग्री ना होकर ये 120 डिग्री होता, या फिर मैं इसको ऐसे करता हूं, ऐसे करता हूं, इसको मैं इसको मैं उड़ा देता हूं, ओह, ये तो कुछ और घटित हो रहा है हमारे साथ और इसका आभास मुझे नहीं हो पाया। कोई बात नहीं, हमारे मानने के ऊपर है, हम गणित के अध्यापक हैं, हम इतने टेंशन क्यों ले रहे हैं। मान लो कि 120 डिग्री है, सर ये तो 90 दिख रहा है, मैंने कहा मान लो कि 120 है, तो अगर ये 120 है तो ये वाले एंगल क्या हो जाएंगे, ये भुजाएं बराबर है, तो ये 30 डिग्री हो जाएगा और ये भी 30 डिग्री हो जाएगा। ये लिख लो, ये काम की चीज़ है, ठीक है। तो अगर 30 डिग्री के सामने ए है, इस 30 डिग्री के सामने ए है, तो ये कितना हो जाएगा, ए रूट थ्री। सर ये काम का है क्या? ये बहुत काम का है, ये उसमें काम आता है हेक्सागन में, ठीक है my dear. Sir root तीन कैसे आया? बहुत अच्छा डाउट पूछा एक भाई ने कि सर ये रूट तीन कैसे आया। ये रूट तीन है ना, आपको पता है साइन साठ की वैल्यू क्या होती है, रूट तीन बटे दो होती है, ये वहां से आया, बस इतना आपको दिमाग लगाना है। वरना अगर पूरा ही प्रोसीजर जानना है तो साइन रूल होता है, ए अपॉन साइन ए बराबर बी अपॉन साइन बी बराबर सी अपॉन साइन सी, और यही साइन रूल के हिसाब से ही आप ये निकालते हैं भुजाओं का अनुपात। तो उसमें दिमाग मत लगाओ, जो सिखा रहा हूं उस पर काम करो अभी पहले। ये बात क्लियर हो गई सबको? बोले सर ठीक है, आगे चलते हैं। प्लीज सब लोग सामने आ जाइए, अब उड़ाइए, थोड़ा बहुत सीखिए, अभी तो चीजें शुरू हुई हैं, अभी बस अंतिम चरण बाकी है। मान लीजिए कि अगर मैं ये बोल देता हूं कि एक कोई पेड़ है गुरुजी, और इस पेड़ पर 30 डिग्री के उन्नयन कोण के साथ में ये जो एक पेड़ है इसकी ऊंचाई दे दी मैंने 30 मीटर, तो आप मुझे बताइए पेड़ की उस व्यक्ति से क्षैतिज दूरी क्या होगी? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखिए, हर तरह का क्वेश्चन कराऊंगा जो पेपर में आता है आपके। मैंने ये कह दिया गुरुजी एक बढ़िया तरीके से पेड़, पेड़ है ये, ये पेड़ है भाई, ठीक है। अब पेड़ की जो ऊंचाई, जो पेड़ की ऊंचाई है उसकी रूट तीन गुना ऊंचाई की परछाई बन रही है, ये उसकी छाया है। तो ये बताओ सर कौन कौन सा होगा? चलो भाई अगला क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन क्या बनता है? मान लीजिए सर एक पेड़ है, जिसकी ऊंचाई 10 है और उसकी जो छाया है वो 12 सेंटीमीटर की बन रही है, और उसी कोण के हिसाब से आपने एक दूसरा पेड़, मतलब उसी टाइम आपने दूसरा पेड़ देखा, उसकी जो लेंथ है वो 60 है, तो उसकी छाया कितनी बड़ी होगी, और वही एंगल के साथ में, ये एक ही क्वेश्चन है मतलब, है ना। तो ये कह रहा है कि यार एक्स बताओ, बताओ भाई, खटाखट खींच के आंसर देते जाओ, और वीडियो का यार शेयर वेयर नहीं कर रहे हो तुम, हम्म, समझ में नहीं आ रहा, पता नहीं क्या चक्कर हो गया तुम्हारे, शेयर और लाइक नहीं कर पा रहे हो। चलिए तो गुरुजी ऐसी बात है कि ये बात समझ लो आप, तीन तरह के क्वेश्चन आपने दे दिए, अब एक चौथा क्वेश्चन भी हम देंगे आपको, अब दीजिए। चौथा क्वेश्चन क्या कहता है भाई? चौथा क्वेश्चन ये कहता है, अरे बस यार तुम परेशान कर दिया इसने वास्तव में। चौथा क्वेश्चन ये कहता है कि अगर मैं कहता हूं कि ये अगर आपके सामने 60 सेंटीमीटर है और ये कोण आपका 45 है, तो ए बी सी लिखा हुआ है, तो ए बी बताओ, ए बी क्या होगा, बताओ भाई। तो आप सारे क्वेश्चनों के जवाब आपके अपने आप निकल कर आएंगे। बोले गुरुजी ऐसी बात है, पहली बात सुन लो आप, ये 30 डिग्री है तो ये 60 डिग्री होगा, होगा नहीं होगा? सब लोग सामने देखो, 30 डिग्री के सामने अगर ए होता है तो 60 डिग्री के सामने कितना होता है, ए रूट तीन होता है। ये पहले प्रश्न का जवाब आ गया 30 रूट तीन। आप में से तकलीफ आई क्या किसी को? नहीं। आपसे बोला गया सर थीटा बताओ, तो थीटा हम चाहते हैं कि वही थीटा ले टेन थीटा। अब टेन थीटा ही क्यों लेते हैं, कई बच्चों के मन में ये विचार रहता है कि सर टेन थीटा ने कोई पेटेंट करवा रखा है क्या? नहीं भाई साहब, टेन थीटा इसलिए लेते हैं क्योंकि अगर कोई परपेंडिकुलर चीज है और उसकी छाया पड़ रही है तो लंब और आधार कहाँ आता है? आपने बचपन में पढ़ा होगा लाल बटे कक्का, उसी में लंब और आधार टेन थीटा में ही आता है, इसलिए टेन थीटा लेते हैं और कोई लगाव नहीं है हमें टेन थीटा से। तो ये अगर एच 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 अगर लेंथ है, अरे वाह टाइम भी हिल रहा है, तो एच रूट तीन आपका है तो वन बटे रूट तीन, तो थीटा की वैल्यू हो गई तीस डिग्री। कोई दिक्कत नहीं। इस पर आ जाओ, आपको पता है कि अगर ये थीटा है तो दस बटे बारह का जो हिसाब किताब है उसके साठ बटे एक्स के हिसाब किताब के बराबर होगा, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, बहत्तर आ गई। और अगर मान लीजिए यहां पर आपका पैंतालीस है तो ये भी पैंतालीस होगा, तो ध्यान रहे कि आपको ए बी निकालना है, ए बी, तो ये ए होता है, ये ए होता है, तो ये रूट टू ए होता है, तो रूट टू ए को अगर आप बराबर कर रहे हो साठ के, तो ए की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई, साठ बटे रूट दो, परिमेयकरण करने पर तीस रूट टू।
भाई मजा आया नहीं आया यहां तक? ये जो चार प्रश्न मैंने दिए, आप में से कितने प्रश्नों, कितने बच्चों ने सही कर लिए चारों के चारों? एक बच्चा कह रहा है सर तीस रूट तीन कैसे आया? अरे यार अभी तो सिखाया था पूरा, मतलब पूरी चीज तुम्हें पढ़ा दो, लेकिन तुम वास्तव में ढाक के तीन पात रहते हो यार, मतलब हैं। अभी बताया कि तीस डिग्री के सामने अगर ए होगा तो साठ डिग्री के सामने ए रूट तीन होगा। अब इसका मतलब तुम लेट आए हो, तीस डिग्री के सामने तीस है तो साठ डिग्री के सामने तीस रूट तीन होगा। चुटकियों का काम है, चुटकियों में हो रहा है, आपको क्या टेंशन है यार, समझ में नहीं आ रही मेरे तो, हैं। चलिए मजा आ गया क्या, चीजें क्लियर हो गई भाई? खींच के लाइक वाइक करते रहिए। अब आगे चलते हैं सर, डबल एंगल वाला केस आ गया तो, तो फिर आप डर जाओ थोड़े से, और क्या करूं मैं, थोड़े से डरोगे लेकिन क्वेश्चन तो तुम ही करोगे और कोई नहीं करेगा। ये देखो कैसे करोगे आप, डबल केस कैसे आता है गुरुजी, ऐसे आता है। पहला केस बना लो, डबल केस बना लो आराम से, पूरा डायग्राम। एक चीज रह गई यार, है ना पिछले वाले में, वो भी बता देता हूँ सर लास्ट। हाँ चलिए, लास्ट वाला नहीं आया सर, लास्ट वाला, ये लास्ट वाला नहीं आया, वही वाली बात कर दी कि ये साठ सेंटीमीटर है। अब ये साठ सेंटीमीटर किसके बराबर है? आप ये जानते हैं कि अगर हम पैंतालीस पैंतालीस वाला ले रहे हैं तो ये ए होगा, ये ए होगा, तो ये रूट टू ए होगा, तो रूट टू ए के बराबर कर दो यार। अब तुम ये बराबर भी नहीं करोगे क्या, उसके लिए भी आदमी लगाने पड़ेंगे। तो रूट टू ए बराबर अगर साठ करूंगा तो ए की वैल्यू निकाल रहा हूं, वही आंसर है आपका ए बी। जुलम कर रहे हो तुम तो मेरे ऊपर वास्तव में, बिल्कुल ही मतलब ध्यान ही नहीं देते हो यार, टीचर को मतलब बिल्कुल ही बेबस कर दिया तुम लोगों ने कि भाई देखा पढ़ा के दिखाओ आप। चलिए आइए, तीन फॉर्मेट इसमें बनते हैं सर, आ जाओ, तीन फॉर्मेट इसमें बनते हैं। और अभी तो एक चीज और सिखाऊंगा मैं, पिछले में याद आ गया मेरे को अभी, वो प-, पंद्रह और पिचहत्तर वाला भी लिखाना भूल गया मैं, तो वो अभी लिखा दूंगा, ठीक है। चलिए तो इसको आप कवर करेंगे। अगर मैं आपको पॉइंट लिख के दे रहा हूं पहले कि ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। और मैं कहता हूं कि यहां एक प्रेक्षक खड़ा हुआ है और उसने यहां पर पहुंच गया तो उसने डी दूरी तय करी, तो यहां दो कोण स्वीप, स्वीप होते हैं। यानी कि अगर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति पहले साठ डिग्री का कोण बना रहा है तो अब तीस डिग्री का बनाएगा, तो ये पहला कॉम्बिनेशन है। सर ये हमेशा क्वेश्चन में दिया हुआ होगा, बिल्कुल दिया हुआ होगा, आपको उसकी टेंशन नहीं लेनी। आपको ये देखना है कि ये डी दूरी क्या है, वो दो बिंदुओं के बीच की दूरी है जहां पर वो चेंज हुआ है बंदा, यहां से यहां गया डी दूरी चलकर।
दूसरा कॉम्बिनेशन वही ए है, वही बी है, वही सी है और वही डी है। तो ये डी दूरी फिर से दे दी मैंने, लेकिन इस बार मैंने कोण चेंज कर दिया। इस बार मैंने कोण दे दिया 30 डिग्री और 45 degree. Any problem my dear students? No problem, आराम से सीखते जाओ यार, क्योंकि रिवीजन हो रहा है बहुत बढ़िया वाला आप लोगों का। ठीक है, चलिए आगे मैं चला, यहां पर फिर से मैंने दे दिया इसको ए, इसको मैंने दे दिया बी, इसको मैंने दे दिया सी, इसको मैंने दे दिया डी, और फिर से वही डी दूरी इनके बीच की। लेकिन ये वाला कोण अब मैंने बोल दिया कितना, 45 होगा, और ये वाला कोण मैंने बोल दिया 60 होगा। Any problem my dear student? तीन मैंने सेट बना दिया आपके लिए। सबका यह डी डी समझ में आ रहा है आप लोगों को कि भाई ये ए और बी के बीच की दूरी है। बस मैं बता रहा हूं, हलवा बना दोगे आप प्रश्नों का। चलिएगा, तो मैं ये कहता हूं कि अगर ये डी है और ये 30 और 60 का कॉम्बिनेशन है तो ये बीसी क्या होगा, डी बाई टू। अगर ये डी बाई टू हो गया तो ये 60 डिग्री है, तो ये वाला एंगल 30 डिग्री होगा इस छोटे वाले ट्रायंगल में। हाँ या ना बोलते जाओ प्लीज। ये देखो ना इस छोटे वाले ट्रायंगल को, तो 30 डिग्री के सामने डी बाई टू है, तो 60 डिग्री के सामने D by two root three. भाई मजा आया, तो ये ऊंचाई पता लग गई आपको। चलिए ये डी है तो ये क्या होगा सर, ये होगा भाई D root three plus one by two. साफ नहीं दिख रहा तो मैं दोबारा से लिख देता हूं। ये होगा D root three plus one by two. तो ये भी तो 45 ही है, क्योंकि ये 45 ये 45, तो ये भी D D by two root three plus one. अरे ये जादू है, ये सब चीजें लिखा रहा हूं जो, लिख लो बस आप एक बार, ठीक है। और ये डी है तो, तो ये कितना होगा sir, D same D by two root three plus one, same रहेगा ऊपर वाले की तरह, लेकिन यहां 30 डिग्री है अब, क्यों? क्योंकि वो तो 45 था तो बराबर हो गया। यहां 30 डिग्री के सामने तो 60 डिग्री के सामने इसका भी रूट तीन गुना हो जाएगा, तो डी बाई टू का भी रूट तीन गुना इंटू रूट तीन प्लस वन। भाई चीजें क्लियर हो गई क्या, पहले तो ये बता दो भाई, मजा आ गया क्या आप लोगों को, पूरा रिवीजन हो गया कि नहीं हो गया ये बताओ। ठीक है भाई, बहुत पूरी तरह से क्लियर कर दिया sir. Question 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 का भी समय है अभी, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। अभी दो सेकंड में निपट जाएगी सारी चीज, बस आपको बस दिमाग में रखना है। एक ट्रायंगल और बना लो, वो पंद्रह और पैंतालीस वाला, चलो खैर कोई दिक्कत नहीं है।
पंद्रह डिग्री होता है ये, तो ये अपने आप ही पिचहत्तर हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, क्योंकि नब्बे डिग्री बनाना है। तो ये अगर रूट तीन माइनस वन है तो ये रूट तीन प्लस वन होगा और नब्बे डिग्री के सामने टू रूट टू होगा। ये वाला ट्रायंगल भी आप लिख लो, ये पेपर में आ सकता है इस बार, ठीक है, ये वाला, ठीक है। चलिए, ओ फिगर नहीं, फिगर मत बनाना पेपर में, है ना, आराम से समझ समझ के करना है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। पहला प्रश्न खोड़िए, फोड़िए आप, बस जितना ही करिए जितना आपके पेपर में आ रहा है। आप कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं वो अभी पता लग जाएगा। दस सेकंड का समय देता हूं, ज्यादा दूंगा ही नहीं मैं। हाँ, आप खुद आंसर दें प्लीज, बड़ा मजा आएगा भाई आपको। समय सीमा समाप्त कर दी मैंने। यदि किसी दीवार पर स्थित सीढ़ी का उन्नयन कोण साठ डिग्री है, यानी कि कोई दीवार है उस पर सीढ़ी लगी हुई है, अब दीवार पर अगर सीढ़ी लगी रहेगी तो नब्बे डिग्री का कोण तो बनाएगी बनाएगी भाई, और उन्नयन कोण आपको बोल दिया साठ डिग्री है। शिट, बच गए, अभी हो जाता उन्नयन कोण पूरा साठ डिग्री है। तो सीढ़ी का जो पाद है दीवार से चार पॉइंट पांच मीटर, ये सीढ़ी का जो पैर है वो दीवार से, ये वाला जो पैर है दीवार से चार पॉइंट पांच मीटर दूरी पर है। तो आपसे बोला गया सर सीढ़ी की लंबाई बता दो, सीढ़ी की लंबाई निकालनी है, ये निकालना है। तो देखो भाई साहब कहानी घर घर की, तीस डिग्री के सामने क्या होता है जल्दी बताओ, तीस डिग्री के सामने क्या होता है? तीस डिग्री के सामने सर ए होता है, ए, और नब्बे डिग्री के सामने निकालना है तो टू ए की वैल्यू निकालनी है। अरे वाह, ए की वैल्यू चार पॉइंट पांच है तो टू ए की वैल्यू नौ। आंसर आया नहीं आया? काम खत्म, फिनिश हो गया। चलिए अगला प्रश्न करिए, कम ऑन गाइस, अगला, अगला फोड़िए, अगला ये लीजिए, मैं पेन ही नहीं, मैं चला ही नहीं रहा, टाइम ही नहीं दे रहा मैं, आप जल्दी से बता दो। सर खंबे की छाया उसकी ऊंचाई से रूट तीन गुना है। ये वो प्रश्न करा रहा हूं जो दो हज़ार इक्कीस ntpc में आए हुए हैं, ये सच बता रहा हूं मैं, विश्वास करो। ये एक्स है तो ये रूट तीन एक्स है, तो थीटा निकाल लो, एल लो, अभी बताया था ना, नब तीस डिग्री, तो वही आ गया, लो बी। नेक्स्ट, इसको करो फटाफट, समय दे रहा हूं, कर दो, करो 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 करो।
टाइम सब हो गया। तूफान के कारण टेलीग्राफ का एक खंबा मुड़कर जमीन के ऊपर एक बिंदु पर मिल गया। कहानी बिल्कुल बहुत अच्छी है इसकी भी भाई। ऐसा खंबा था पूरा टेलीग्राफ का। अब क्या हुआ, तूफान आया और यहां से टूट गया और यूं गिर गया। तो ये वाला जो हिस्सा है, क्या ये वाला जो हिस्सा है ये यही होगा? गिर गया ना टूट के, यही वाला हिस्सा तो गिरा है, यहां से टूट गया मान लो, और 30 डिग्री का कोण बनाकर वो स्पर्श कर देता है सर, ये भी मान लिया मैंने। तो उसके पास से बारह रूट तीन की दूरी पर है, यानी कि ये जो दूरी है वो बारह रूट तीन। अब बस कहानी घर घर की है। खंबे की ऊंचाई बता दो, ये पूरा खंबा कितने का था? दिमाग लगा रहे हो क्या? अरे लगा दो यार, क्योंकि अभी आपको नहीं आएगा, लेकिन जब मैं समझाऊंगा दो सेकंड में आ जाएगा। सर देखो तीस डिग्री ये रहा तो साठ डिग्री ये होगा, हाँ, और साठ डिग्री के सामने क्या होता है, ए रूट तीन, तो ए रूट तीन, तो ए बराबर बारह, तो तीस डिग्री के सामने ये हो गया बारह, और नब्बे डिग्री के सामने हो जाएगा चौबीस। तो यही वो हिस्सा तो है जो गिरा, तो ये चौबीस और बारह छत्तीस। भाई मजा आ रहा है नहीं आ रहा है ये बता दो। जिनका भी राइट आंसर, जिनका भी राइट आंसर छत्तीस आ रहा है उन्होंने जामा पहना दिया भाई। बहुत बढ़िया भाई साहब, यही चाहता हूं मैं तुमसे, और क्या चाह रहा हूं। ये लोग करके बताओ, ये अभी आया हुआ है, क्या करूं इसका मैं। जमीन तल पर खड़ी एक चट्टान है सर, जमीन से एक सौ आठ मीटर पर खड़ी, ज-, जमीन तल से खड़ी हुई चट्टान एक सौ आठ मीटर पर, शीर्ष का उन्नयन कोण कितना है, तीस डिग्री है, ठीक है। तो ऊंचाई बता दो। तो साठ डिग्री के सामने क्या है सर, साठ डिग्री के सामने ये है, तो साठ डिग्री के सामने ए रूट तीन होता है, याद करो, अभी बताया यार, कितनी बार बता चुका हूं। तो आपको तीस डिग्री के सामने ऊंचाई निकालनी है, तो ए एक सौ आठ बटे रूट तीन। अब सॉल्व करने का क्या तरीका होता है, परिमेयकरण करना। तो यहां रूट तीन और रूट तीन, तीन, तीन से काटेंगे छत्तीस बार, तो छत्तीस रूट तीन आपका राइट आंसर आया, सी छत्तीस रूट तीन। फोड़ दिया क्या? अच्छा लग रहा है यार, खींच के लाइक करो यार। और अभी तो अभी तो अपना पार्टनरशिप होगा अभी जस्ट थोड़ी देर बाद में। अच्छा लग रहा है, खींच के लाइक करना बनता है बॉस, बिल्कुल बनता है। हैं? अगला प्रश्न करके बता दो। छह फीट लंबे आदमी की छाया चार फीट है, तो बयालीस फीट लंबी झंडे की ऊंचाई बता दो जिसकी छाया बयालीस हो। तो मैं कहता हूं यार छह फीट वाले की चार है छाया, और बोल रहा है कि सर झंडे की छाया बयालीस है, तो चार बराबर अगर बयालीस है, क्योंकि छाया को छाया के बराबर कर दिया तो ऊंचाई निकाल लो, तो चार बराबर बयालीस है तो एक बराबर कितना हो गया, इक्कीस बटे दो, तो छह बराबर तिरसठ, तिरसठ फीट, सिक्सटी थ्री फीट। वही है थीटा बराबर करने वाला लॉजिक। बहुत बढ़िया यार। अगला क्वेश्चन कर दो भाई, लास्ट है ना, हाँ चलो कर दो तीस साठ वाला, ये अभी लेटेस्ट आए थे क्वेश्चन, वो हैं सारे, इसको भी निपटा दो।
छियासठ मीटर ऊंचे खंबे एक और एक और खड़े दो व्यक्ति, है ना, एक ही ओर खड़े हैं दो व्यक्ति, छियासठ मीटर ऊंचा खंबा है, तीस डिग्री और साठ डिग्री का उन्नयन कोण से देखते हैं, दोनों व्यक्तियों के बीच की दूरी बता दो। अलग अलग व्यक्ति खड़े कर रखे हैं, डी पूछा गया है और छियासठ मीटर ऊंचा खंबा है। अब क्या करोगे बताओ, ये तीस डिग्री है और ये साठ डिग्री है, आप खुद बता दो क्या करोगे आप। कुछ नहीं करूंगा भाई साहब, ये जो है ना ये D root three by two के बराबर है, है कि नहीं? हाँ, तो डी निकाल लूंगा और क्या करूंगा, एक सौ बत्तीस बटे रूट तीन और रूट तीन को परिमेयकरण कर दिया तो दोनों तरफ रूट तीन रूट तीन से गुणा, तीन से काटा बयालीस बार, सॉरी चौवालीस बार, चौवालीस रूट तीन। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जिनका भी 44 रूट थ्री आंसर आ रहा है वो सही है। गलती क्यों कर रहे हो यार, तीन से काटा 132 को, चौवालीस आएगा ना यार, बाईस क्यों दे रहे हो तुम, ये गलत बात है भाई साहब, बाईस क्यों दे रहे हो भाई, बाईस तो है ही नहीं, मेरे हिसाब से चौवालीस आएगा, आप बताओ आपके हिसाब से क्या आ रहा है, है ना, सबका चौवालीस ही आ रहा है, खुश। चलिए भाई, session कैसा लगा जल्दी से बता सकते हो क्या? इसमें भी कोई शर्म नहीं होनी चाहिए भाई, बता दिया करो, है ना, आप लोगों के लिए ही session लिए जा रहे हैं फटाफट से, ठीक है। session कैसा लगा पूरा जल्दी से बताओ सब लोग, और अच्छे से सब चीज़ों ने सब कुछ सीखा है ना, मज़ा आया नहीं आया सच बताओ, मज़ा आ गया? आइए चलो भाई, वीडियो को लाइक कर देना जितने भी विद्यार्थी मेरे अभी देख रहे हैं। अभी मैं पार्टनरशिप लेकर आ रहा हूं आपके लिए छह बजे, अब अपन पार्टनरशिप करेंगे और ऐसे दस क्वेश्चन करेंगे जो पेपर में बार बार आते हैं, टेंशन खत्म, और फिर वेन डायग्राम करेंगे। तो इसी इंटरेस्टिंग चीज के साथ लगातार बने रहिए। तीन बजे आपके लिए कैच the math होता है और डेली सुबह नौ बजे टाइम एंड वर्क के पीवाईक्यू चल रहे हैं अभी। डेली सुबह नौ बजे टॉपिक वाइज टेस्ट में जरूर जुड़ो, आपके पेपर में क्वेश्चन मैं यहीं से फंसा दूंगा। आप जब खुद मेहनत नहीं कर सकते तो मैं कर रहा हूं तो उसमें तो जुड़ सकते हो आप। चलिए सुबह नौ बजे जुड़िए, ग्यारह बजे अपन कल क्या करेंगे, कल ग्यारह बजे क्या होगा, कल सुबह ग्यारह बजे टॉप स्टैटिस्टिक्स के क्वेश्चन, सांख्यिकी के टॉप तीस प्रश्न कराऊंगा जो लेटेस्ट पैटर्न पर आए हैं ntpc में। साढ़े बारह बजे वही पेपर होगा आपका, दो बजे फाउंडेशन है, तीन बजे कैच the math है। सिंपल लॉजिक सा है। और वही मेरे साथ मेरे फाउंडेशन में जुड़ जाना, Unacademy पर जाना ही, SSC एग्जाम पर जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाइए, चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन लेकर साहिल टेन एज ए कोड लगाकर आपको जुड़ना है। अब जैसी साहिल टेन लगाओगे अप्लाई कर देना, डिस्काउंट मिल जाएगा साहिल टेन कोड लगाकर सभी Unacademy सब्सक्रिप्शंस पर, ठीक है। Raise hand feature, ask a doubt feature और रिपोर्ट एंड विन में भी आप जीत सकते हैं इनअप्रोप्रिएट कंटेंट को आप रिपोर्ट करके, ठीक है भाई साहब। Thank you so much, thank you for watching. Like करिए, शेयर करिए और मस्त रहिए, ठीक है। Take care, bye bye, love you all. मिलता हूँ थोड़ी देर में, थोड़ी देर में क्या पाँच एक मिनट में मिलता हूँ, तीन मिनट में मिलता हूँ। Bye bye.